दोस्तो गार्डेन में रखे एक पुराने स्पीकर से कुछ अजीब सी आवाज आ रही थी तो वहां रह रहे हैं मालिक को लगा कि कोई जानवार होगा लेकिन जब उसने स्पीकर को एक हतोड़े की मदद से खोला तो उसे यकीन नहीं हुआ दरसल उस पीकर में एक जहरिले साप ने कई बच्चों को जनम दिया था स्पीकर के अंदर का नजारा देखकर गार्डेन के मालिक को विश्वास नहीं हो रहा था वो सोचने लगा कि इतने सारे सापों के बच्चे का वो क्या करे डरते डरते वो सापों के बच्चों को एक प्लास्टिक के गमले में इखटा करने लगा और उन सभी बच्चों की मा को भी उसी में डाल देता है और फिर सभी को एक प्लास्टिक की थेली में डाल कर जंगल में छोड़ देता है